सीएचओ का पेपर लीक हुआ, परीक्षार्थी सबूत दे आए, सुनवाई नहीं है। भूपेंद्र सहारण पकड़ा गया, क्या निकला कुछ पता नहीं। दूसरी बार थर्ड ग्रेड के टीचर का पेपर आउट हुआ जोधपुर में, कुछ भी पता नहीं चल पा रहा है कि प्रवीण बिश्नोई कौन है, पेपर असली था, पेपर नकली था। सारा मामला ही पेपर लीक का गोलमाल दिख रहा है। और डॉक्टर किरोड़ी लाल मीणा के खामोश होने से लग रहा है कि पेपर लीक माफिया और सरकार सबको राहत मिल गई है।
मैं खामोश तो नहीं हूँ। कल हमारी पार्टी बड़ा प्रदर्शन कर रही है विधानसभा पे। पार्टी सतत पेपर लीक पर संघर्ष करती आई है। खामोशी नहीं है, लेकिन सरकार का निकम्मापन इतना जबरदस्त है कि जो पहले रीट का पेपर लीक हुआ था उसके मुख्य सरगना डीपी जारौली को क्लीन चिट दे दी एसओजी ने, और भूपेंद्र सारण को पकड़ा है, लेकिन असली सरगना जो है सुरेश ढाका अभी पकड़ से बाहर है। और मैंने एक आरोप लगाया जिसकी जांच पुलिस नहीं कर रही, सरकार नहीं कर रही, कि भूपेंद्र सारण की फरारी के दौरान उसकी जीएफ प्रियंका से मिला करता था मोहन पोसवाल, जिसके आगे वो सरेंडर हुआ है। तो ये सब मिला जुला खेल है। थी उनका कॉल डिटेल निकाली जाए, आज तक आ, कोई कॉल डिटेल नहीं निकाली गई। तो एसओजी जहां मिली हुई हो वहां अपेक्षा नहीं की जा सकती कि निष्पक्ष जांच होगी और मगरमच्छ जेल में रखे जाएंगे। और जहां का मुख्यमंत्री ये बयान दे डाले कि मेरे यहाँ का कोई अधिकारी, कोई नेता इसमें शामिल नहीं है, तो राज्य की किसी जांच एजेंसी उस पेपर लीक के सरगनाओं को पकड़ नहीं सकती। तो एक ही विकल्प बचता है सीबीआई की जांच, जिसके लिए कल हमारी पार्टी के सभी मोर्चा विधानसभा को घेर रहे हैं।
सीएचओ का ऐसा मसला है, ये खुद जाके परीक्षार्थी दे आए, अपना मोबाइल दे आए, सबूत दे आए। हरप्रसाद शर्मा कह रहे हैं कि अगर एसओजी कहे तो हम परीक्षा रद्द कर देंगे, लेकिन एसओजी कुछ बोल ही नहीं रही है। बहुत ही ये तो उलझा हुआ मामला हो गया है।
सीएचओ का पेपर लीक हुआ, कौन सी परीक्षा का पेपर लीक नहीं हुआ? तो जो एसओजी, तो एसओजी खुद ही पेपर लीक वालों से मिली हुई है, निर्दोषों को पकड़ रही है, दोषियों को बचा रही है। तो इस सरकार के इन जांच एजेंसियों से कोई भरोसा नहीं किया जा सकता। आपको पता है सेकंड पेपर जो लीक हुआ था शिक्षकों का, तो बस तीन बार गई है भर के, तीन बार लौटी है, पेपर एक रद्द किया है। रीट के दोनों पेपर लीक थे, रद्द एक किया है। तो, तो सरकार की बिल्कुल मनमर्जी का फैसला हो गया, वो अपने हिसाब से पेपर रद्द कर रही है, परीक्षाएं अपने हिसाब से करा रही है।
दूसरी बार भी कह रहे हैं कि वो जोधपुर में जो पकड़े गए विवाह घर में, जैसी कर दी, पूछताछ ही नहीं की, और प्रवीण बिश्नोई कह रहे हैं मास्टरमाइंड है, उसे पांच हजार का इनाम घोषित कर दिया।
नहीं, ये तो वो तो आपने कैसा पकड़ा, आपने देख लिया। पंद्रह बीस दिन में सेकंड ग्रेड टीचर के लोग बेल आउट हो गए हैं।
तो आ, सरकार आ, बड़ी लचीली है इन पेपर लीक माफियाओं के खिलाफ, इसलिए Rajasthan का करीबन एक करोड़ बारह लाख बच्चे एप्लीकेंट्स थे, सड़सठ लाख बच्चे ने परीक्षा में पार्टिसिपेट किया, सबके भविष्य को बर्बाद करने का काम गहलोत सरकार ने किया है।
ऐसा लग रहा है कि सरकार अब सोच रही है कि परीक्षा वरीक्षा रद्द नहीं करेंगे, बदनामी हो जा रही है, जो चलता है वो चलने।
हाँ हाँ, बदनामी के डर से सच्चाई को पुलिस बाहर नहीं आने दे रही, सरकार के दबाव में एसओजी और पुलिस, इसलिए वो सच्चाई को सामने नहीं ला रहे।
अब आपकी पार्टी जो है, आप बार बार जो कह रहे हैं हमारी पार्टी कर रही है, इतने दिनों बाद जागी है, अब एक दिन के लिए धरना प्रदर्शन से आपको क्या लगता है हासिल कुछ हो पाएगा?
कुछ न कुछ तो फर्क पड़ेगा ही, कुछ न कुछ इतना पूरी पार्टी पूरे प्रदेश से विधानसभा को घेरेगी और दबाव डालेगी, आक्रामक रुख अपनाएगी, तो सरकार को मजबूर होना पड़ेगा विचार करने के लिए। लेकिन सांप निकल गया,
सांप निकल गया, वही लोग कह रहे हैं। तो आप भी जाएंगे धरने में, वहां प्रदर्शन में?
मैं तो ये अगर फैसला हो गया, ये कोई समझौता हो गया तो जाऊंगा, बुलाया भी नहीं है मेरे को, हम आमंत्रित नहीं है, वहाँ युवा मोर्चाओं के लोग, युवा मोर्चा के लोग आमंत्रित हैं।